Hello guys, global online classes पे आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे Lucknow university, यहाँ पर जो है पीएचडी के लिए आवेदन पत्र मांगे गए हैं। कुल यहाँ पर 900 से अधिक सीट अवेलेबल है और आप 43 सब्जेक्ट से यहाँ पर आवेदन कर सकते हो। तो पूरी जानकारी इस वीडियो में हम देखेंगे, जैसे कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगा आपका, एप्लीकेशन फ़ीस क्या रहेगी, कहाँ से आपको जो है आवेदन करना है, उसके बाद आ, किन सब्जेक्ट से कितनी सीट अवेलेबल है, ये सब कुछ जानकारी इस वीडियो में हम देखेंगे। तो चलते हैं हम ऑफिशियल वेबसाइट पर बिना टाइम वेस्ट किए। तो उसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है आ, मैंने पहले से ही यहाँ पर ओपन कर रखा था। तो देखिए यहाँ पर पीएचडी नोटिफिकेशन 2024 2024-25 के लिए यहाँ पर एप्लीकेशन फिलिंग डेट जो है 5 नवंबर तक है। तो इसका ऑफिशियल देख लेंगे हम। उसके बाद सीट दिए है और ऑर्डिनेंस ऑर्डिनेंस जो है ये 2023 का ही यहाँ पर अप्लाई होगा। तो पहले तो हम नोटिस देख लेंगे। यहाँ पर एल यू आर एन यानी Lucknow University registration नंबर जो है ये पार्ट टाइम एंड रेगुलर आप यहाँ पर कर सकते हो और ये पेज पर अवेलेबल है, ये नंबर वगैरह ये पेज पर आप जाकर देख सकते हो। उसके बाद जो विद्यार्थी यहाँ पर एलिजिबिलिटी रखते हैं प्रवेश के लिए तो वहाँ पर वेबसाइट पर जाकर एप्लीकेशन कर सकते हैं। और इसका अंतिम तिथि जो है यानी लास्ट डेट पाँच नवंबर तक आप एप्लीकेशन यहाँ पर कर सकते हो। तो उसके बाद हम देख लेंगे आपको यहाँ पर एप्लीकेशन कैसे करना है, उसके बाद सीट कौन कौन से सब्जेक्ट से कितनी सीट अवेलेबल है वो भी देखेंगे। और पहले तो हम एडमिशन प्रोसेस इसका देख लेंगे, एडमिशन प्रोसेस क्या रहेगा आपका। तो ये नोटिफिकेशन जो है न्यूज़पेपर, नेशनल न्यूज़पेपर के आ, उन्होंने पहले ही यहाँ पर अनाउंसमेंट कर दी थी। उसके बाद यहाँ पर जो है रेट का आपका सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या रहेगा, सेवेंटी परसेंट, जैसे कि यहाँ पर सेवेंटी मार्क के लिए आपको पेपर रहेगा, पे, यानी एंट्रेंस टेस्ट रहेगा और थर्टी मार्क के लिए आपका इंटरव्यू रहेगा। तो टोटल मार्क यहाँ पर जो है आपको हंड्रेड रहेंगे। तो इंटरव्यू यहाँ आपका थर्टी परसेंट और आपका जो एंट्रेंस टेस्ट है वो थर्टी परसेंट, वो सेवेंटी परसेंट। आप यानी एंट्रेंस टेस्ट क्वालिफाइड होने के बाद आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है, उसके बाद आपका मेरिट लिस्ट बनेगा। तो देखिए यहाँ पर जो है आपको रेट एग्ज़ाम एंट्रेंस टेस्ट में 50 परसेंट सिक्योर करना यहाँ पर ज़रूरी है, जब भी आपको यहाँ पर जो है क्वालिफाइड यहाँ पर माना जाएगा। और जब आप S C S T O B C E W S P W D के कैंडिडेट है तो 45 परसेंट यानी 5 परसेंट का रिलैक्सेशन होता है आपको, फाइव परसेंट का रिलैक्सेशन होता है, तो वो क्वालिफाइड हो जाएंगे एडमिशन यानी इंटरव्यू के लिए। फिर इंटरव्यू के मार्क यहाँ पर देखिए आपका सिलेक्शन कैसा होता है, final merit list of admission PhD program shall be as follows, यानी टोटल मार्क कितना है आपका उसके बाद marks secure in RET exam, जैसे कि 70 में से आपने 60 लाया तो यहाँ पर जो है आपका 60 यहाँ पर पकड़ा जाएगा। और मार्क्स इंटरव्यू वाइवा में आपका जो है मानो आपका यहाँ पर जो है 30 में से 25 आया तो कितना होगा आपका 85 मार्क हो जाएगा आपका। 85 यानी बहुत होता है, 85 परसेंट आप अगर लाते हो तो डेफिनेटली आपका यहाँ पर जो है एडमिशन हो जाएगा। तो इसी के लिए ग्लोबल ऑनलाइन पर आपको 50 परसेंट जो है यहाँ से पूछा जाएगा रिसर्च मेथडोलॉजी रिसर्च मेथडोलॉजी से। तो यहाँ पर जो है हमारे पास फुल सिलेबस वीडियो लेक्चर है, आपका हर कंसेप्ट हर आपका टॉपिक जो है वीडियो लेक्चर के थ्रू हम यहाँ पर कंप्लीट करवाएंगे, कंसेप्ट आपके क्लियर करवाएंगे। उसके बाद आपका जो है टेन mock test सीरीज आपको इसमें दिया जाएगा, फुल सिलेबस आपको नोट्स यहाँ पर प्रोवाइड किए जाएंगे और यहाँ पर जो है M C Qs P Y Qs available है। ये जो कोर्स है ये हिंदी एंड इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अवेलेबल है। हम आपको गारंटी देते हैं अगर हम हमारा आप कोर्स फॉलो करते हैं, आपको 50 परसेंट लाना होता है रेट एग्ज़ाम में, तो यहाँ पर जो है 50 परसेंट का यानी 35 क्वेश्चन जो है आपके यहाँ से कवर हो जाएंगे। 35 क्वेश्चन 35 क्वेश्चन यहाँ से आपके जो है कवर हो हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप अच्छा खासा अपने रेट में आ, यानी आपने अच्छा खासा स्कोर कर लिया तो आपको इंटरव्यू में ज़्यादा यानी कोई भी आ, आपको कम भी मार्क आ गए तो भी आप यहाँ पर यानी पीएचडी में एप्लीकेशन यानी पीएचडी में आप एडमिशन सिक्योर कर सकते हो। इसका जो फीस है ये एट नाइन नाइन फ़ीस है। इस नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हो और कोर्स को अभी ज्वाइन कर सकते हो। देन सेकेंड पेपर के लिए भी यहाँ पर जो है स्टडी मटेरियल अवेलेबल है। ये जितने भी आपको सब्जेक्ट यहाँ पर दिख रहे हैं उस वो पूरे सब्जेक्ट के नोट्स एंड एमसीक्यूज आपको मिल जाएंगे। इसका जो फीस है ये ट्रिपल नाइन फीस है। इस नंबर पर आप कांटेक्ट कीजिए और कोर्स को अभी ज्वाइन कीजिए। उसके बाद हम देखेंगे ऑफिशियल वेबसाइट पर आप आ, किन सब्जेक्ट से कितनी सीटें अवेलेबल है। तो यहाँ पर जो है विश्वविद्यालय यानी यूनिवर्सिटी कैंपस से ये सीट अवेलेबल है। उसके बाद आ, जो यूनिवर्सिटी के अंडर जो कॉलेजेस वगैरह आते हैं तो उन उनमें यह ये सीट अवेलेबल है और कुल सीट यहाँ पर है, यानी ये रेगुलर मोड के स्टूडेंट के लिए है। और जो पार्ट टाइम करना चाहते हैं जैसे कि जॉब वगैरह है फिर भी आपको यहाँ पर पीएचडी करना है तो उनके लिए यहाँ पर सीट अवेलेबल है। ये अलग से कॉलम दिया है। तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट है विभाग, विषय का नाम ancient and Indian history and archaeology. तो इसमें यहाँ पर विश्वविद्यालय में यानी यूनिवर्सिटी के कैंपस से 17 सीट है, 17 सीट अवेलेबल है। और कॉलेजेस में जो यूनिवर्सिटी के अंडर आते हैं उनके लिए 6 सीट है। यहाँ पर कुल सीट जो है 23 23 सीट अवेलेबल है। और बाकी जो स्टूडेंट है यानी पार्ट टाइम मोड में जो स्टूडेंट यहाँ पर पीएचडी करना चाहते थे उनके लिए पाँच सीट अवेलेबल है। तो यहाँ पर जो है पार्ट टाइम के लिए ज़्यादा सीटें नहीं है। आपका जो भी सब्जेक्ट है उस सब्जेक्ट से आप यहाँ पर जो है आ, सीटें चेक कर सकते हो, जैसे कि applied economics, Arabic culture, Arabic, उसके बाद बायोकेमिस्ट्री, लगभग यहाँ पर सभी सब्जेक्ट से आपको यानी आप यहाँ पर कर सकते हो। आ, अगर मैंने सब बताते अगर मैंने सब बताया आपको तो पूरा बहुत वक्त लग जाएगा। तो आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट मार लीजिए या फिर यूनिवर्सिटी जो यूनिवर्सिटी का ऑफिशियल वेबसाइट है मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप यहाँ पर आकर देख सकते हो। तो देखिए यहाँ पर बहुत सारे सीट है, लगभग सभी सब्जेक्ट से आर्ट, कॉमर्स, साइंस तीनों फैकल्टी से यहाँ पर जो है भरपूर सीटें भी अवेलेबल है और ये एक अच्छी यूनिवर्सिटी है। तो यहाँ पर जो है आप पीएचडी कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पर यूनिवर्सिटी कैंपस से 361 सीट है। उसके बाद कॉलेजेस में यहाँ पर पाँच सौ चौंसठ फाइव हंड्रेड सिक्सटी फोर सीट है और कुल यहाँ पर 925 सीटें अवेलेबल है और अन्य के लिए यहाँ पर यानी पार्ट टाइम मोड में जो करेंगे उनके लिए 28 सीट है। तो यहाँ पर स्टूडेंट आप यहाँ पर पीएचडी कर सकते हो, अच्छी यूनिवर्सिटी है और आपको कहाँ से अप्लाई करना है वो मैं आपको बताऊंगा। तो देखिए यहाँ पर जो है आ, लेफ़्ट साइड में Lucknow University registration नंबर, उसके बाद Lucknow university registration number for यहाँ पर आपको क्लिक करना है। वहाँ पर नहीं भी किया तो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, तो यहाँ पर आप लिंक पर क्लिक करोगे तो देखिए यहाँ पर PhD program, PhD notice, click here for PhD Lucknow university registration number और यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर एडमिशन। तो यहाँ पर आपने क्लिक किया तो ये आपके सामने यहाँ पर खुल जाएगा। ये वेबसाइट की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहाँ पर जाकर आप जो है भर सकते हैं एप्लीकेशन। तो देखिए यहाँ पर जनरल के लिए, ओबीसी कैटेगरी के लिए 200 एप्लीकेशन फ़ीस है, एससी एसटी के लिए यहाँ पर 100 रुपीज़ फीस है, 1000 सॉरी 2000 फीस है जनरल कैटेगरी के लिए, एससी एसटी के लिए टू वन थाउजेंड है और जो अपंग अपाहिज स्टूडेंट है उनके लिए यहाँ पर जो है वन थाउजेंड फीस है अवेलेबल है। तो इसके बाद यहाँ पर ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट है तो ये आप एक जनवरी, एक जून जनवरी सॉरी एक जनवरी 2024 के पहले का चाहिए, उसके बाद का रहेगा तो वो कंसिडर नहीं करेंगे। उसके बाद ये सब कुछ चीज़ें दी है, आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट वगैरह अच्छे से अपलोड कीजिए। कुछ स्टूडेंट होते हैं जिनके जो है यानी एप्लीकेशन में जो है वो फिल नहीं कर पाते तो उनका रिजेक्ट भी हो जाता है कई बार। तो आप नीचे आएंगे तो फिर यहाँ पर एग्री करना है। एग्री करने के बाद यहाँ पर Registration on Admission पोर्टल यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो उसके बाद यहाँ पर आपका नंबर वगैरह, फिर उसके बाद प्रोसीजर, ये सब कुछ यहाँ पर आपको करना है। तो इस तरह से ये आ, पूरा नोटिफिकेशन था। अगर आपको इसमें कुछ डाउट है, कुछ आपको अगर आपको कुछ पता नहीं चला, आप भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वगैरह हम देखेंगे। अगर कुछ भी डाउट है तो मुझको आप पूछ सकते हो, कमेंट सेक्शन में मुझको पूछ सकते हो। उसके बाद हम देख लेंगे कमेंट आपका जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेंगे आपका, वो हम देख लेंगे। तो देखिए यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हम देखेंगे। आपका मास्टर डिग्री है तो आपको 55% होना चाहिए। मास्टर डिग्री में आपको 55% होना चाहिए, यहाँ पर दिया है देखिए 55% होना चाहिए रेगुलर स्टूडेंट यानी जनरल कैटेगरी के लिए, और 5% रिलैक्सेशन रिलैक्सेशन होता है S T, S C, O B C, E W S candidate के लिए। आ, उसके बाद यहाँ पर जो है आपका डिग्री है यानी 4 ईयर का डिग्री है तो आपको 75% होना चाहिए और 5% रिलैक्सेशन होता है कैटेगरी रिजर्वेशन जो कैटेगरी के स्टूडेंट है उनके लिए। उसके बाद आप अगर आपने एम फिल कर रखा है तो आपको 55% होना चाहिए जब आप यहाँ पर एप्लीकेशन कर सकते हो, और, और सेम अप्लाई होगा एस सी एस टी के लिए 5% का रिलैक्सेशन होता है। तो ये रहा आपका पूरा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। और ड्यूरेशन क्या रहेगा आपका, यहाँ पर ड्यूरेशन होता है 3 ईयर का ड्यूरेशन होता है, बट आप मैक्सिमम 6 ईयर PhD कर सकते हो, और उसके बाद भी अगर नहीं होता है तो यहाँ पर जो है वाइस चांसलर से आ, वो एक्सटेंशन यानी मैक्सिमम एक्सटेंशन भी आप कर सकते हो बाद में 2 ईयर का मैक्सिमम। उसके बाद ये पूरा आ, जो है आप डाउनलोड कर सकते हो ये वेबसाइट से। मैंने वेबसाइट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, और आपका जो ये, ये जो आपका ये जो आपका एप्लीकेशन यानी आपको भरना है ये भी मैंने अलग से लिंक दिया है, तो आप नीचे जाकर देख लीजिए वेबसाइट का लिंक और एप्लीकेशन लिंक मैंने दिया है, वहाँ से आप ये पेज पर आ सकते हो और आपका जो सीट वगैरह है उसके बाद आप पूरा ऑर्डिनेंस भी पढ़ सकते हो यहाँ पर। तो आपको कोई भी डाउट रहा तो मुझको आप कांटेक्ट कीजिए या फिर कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, मैं आपका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूँगा। Thank.